लाइफ हमेशा बहुत ही अनेक्सपेक्टेट से टरंस लेती है किसी ऐसे टरंड पर कब हमें प्यार हो जाए कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इसे एक ब्यूटिफुल सी थीम के साथ आज के हमारी मूवी ते प्रोपोजर ये 2009 की एक रोमैंटिक हॉलिवड मूवी आती है इसकी स्टोरीलाइन को बता ना स्पोयलर होगा बटाया शोरियो कि एक बहुत ही अच्छी मूवी है तो अंदग इस वीडियो को जरू देखेगा अगर आपको एक्सपेशन चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना इस देरी के एक्सपेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन क्यारेक्टर मार्गरेट को देखते है जग पूप पुब्लीशिंग कमपनी में एटिटर थी है हमारा सेकर्ड मेन क्यारेक्टर जिसका नाम है एंड्रू यह उसके लिए असिस्टन्ट था वो आज जरा उटने में लेट हो गया तो जल्दी से रेडियो कर कॉफी लेकर मार्गरेट के पास बहुच जाता है जाते-जाते उसके हाथ से कॉफी भी नीचे किर गई थी मार्गरेट अब तक ऑफिस में आई नहीं थी तो डर कर जल्दी से अपना शर्टो बदल लेता है इसके लिए अपने कोवरक और कोवसे एक गेम के बहुत एक्सपेंसिव टिकिट भी देने पड़े थे जब भी मार्गरेट ऑफिस में आती है तो फर्स्ट परसन हमेशा सब को मेल कर देता है कि ऑफिस में आ चुकी है तो सब लोग काम करने लग जाते है वो बहुत ही जादा स्टिक्ट है उसके किलाफ कोई भी नहीं जाता मार्गरेट चाहती थी कि एक आर्टिस बुक लिखे पर वो लिखने के लिए रेडी नहीं था तो मार्गरेट खुद उसे कॉल करती है बहुत अच्य से बात करकर उसने बुक लिखने के लिए उसे कन्वेंस कर ही दिया था वो अपनी कॉफी पर नोटिस करती है कि एंडरू का नाम लिखा हुआ है उसने बुज़ा कि मेरी कॉफी को क्या हुआ एंडरूने कहा कि एक नीचे गिर गए थी मार्गेट ने कहा क्या हम दोनों एक टाइब की कॉफी पीते हैं अगर तुम उससे डर कर सेम टाइप की कॉफी पाई करते हो तो यह बहुत ही पथेटिक है एंड्रू साशुष में उससे डरता था इसी वज़े से सेम कॉफी पाई करता था और इसके बाद दुनों मिलकर एक इंपलॉई के ऑफिस में जाते है उस आर्टिस को बुक लेने के मनने का काम उस इंपलॉई का था आप मागरेट को करना पड़ा इस वज़े से बहुत जादा घुस्सा थे उससे कनफर कर ते और इस पदा चलता है कि उसे नेट्राइब नहीं क्या था इस वज़े से उसे फायर कर देती है वह इंपलॉई भौँएब भहँएब गॊसा हो के ग्रैंड मा का 19 बटे आने वाला है तो इस वज़े से वो घर पर जाने वाला था पर हम मार्गरेट की वज़े से नहीं जा पाएगा नेकसे में मार्गरेट को इसके बोस उसके पास बुलाते हैं तो यह थे हैं तुमारे इमिगरंट ओफिस के कॉल आया था वो तुमसे अपॉर्मेंट लेना चाहते थे पर तुम बहुत ही बीजी थी और विदाउट पर्मिशन तुम किसी अलग कंट्री में भी गई हुई थी तो इस वज़े से अब वो तुमें डिपोर्ट कर देने वाले हैं मार्गरेट को इससे शौक लगता है उससे लगा कि कुछ नगुछ तो कर सकती है पर इसमें वो कुछ भी कर नहीं सकती थी अगर वो इस कंट्री में नहीं रह रही है तो इस ओफिस में भी काम नहीं कर सकती अजानक से जब यह meeting हो रही थी तो Andrew से लेने के लिए आया तो Margaret को एक idea आता है कि अगर वो Andrew से शादी कर लेगी तो यहाँ की citizen हो बन सकती है उसने अपने boss से कहा कि मेरे बास आपको देने के लिए एक news है मैं और Andrew हम दोनों शादी कर रहे हैं इतने दिनों से एक साथ हम काम कर रहे हैं unexpected moment पर हम दोनों को प्यार हो गया यह सब सुनना Andrew के लिए एक shock ही था वो अपने boss के खिलाव जानी सकता तो हाँ में हाँ मिलाता है boss यह पूरी Margaret की चाल समझ गया पर उसे कहते हैं सिर्फ इन सब चीज़ों को legal कर देना ओफिस में जब सब लोगों को Andrew और Margaret के बारे में पता चला तो Andrew के लिए सब को बहुत ही बुरा लगता है योगि Margaret अब उसका जीना बरबाद कर देगी Andrew Margaret से बुछता है कि तुम्हें सब कर क्या रही हो Margaret ने कहा कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तुम कभी भी व्राइटर बन नहीं पाओगे Andrew का व्राइटर बनना यही एक सबना था और इसी वज़े से जॉब कर रहा था Margaret कहती है हम शादी करके जल्दी से डिवास ले लेंगे कोई भी प्रॉल्म नहीं होगा इसके बाद यह दोनों Immigration के ओफिस में आ है उन्हें इस बात के लिए Confront करता है तो Margaret ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ काम करते थे तो इस वज़े से Unexpected Moment पर हमें प्यार हो गया इस बात पर Gilbert उन पर बिलिव नहीं करता उनसे कहता है वीकेंड खतब होने के बाद हम तुम दोनों का इंटर्विव लेंगे अगर इस इंटर्विव में दोनों का एक दूसरे के बारे में जादा पता नहीं है तो Andrew को जेल हो जाएगी और Margaret को फिर से उसकी कंट्री में फेज़ दिया जाएगा अफिसर ने फिर से Andrew को एक चांज दिया सब कुछ सच कहने के लिए पर Andrew कुछ भी पताता नहीं अफिसर ने पुछा कि तुमारे पैरेंस को क्या सब कुछ पता है Margaret के पैरेंस नहीं थे तो Margaret कहती है Andrew के पैरेंस को हम इस विकेंड पर बताने वाले है यहाँ से निकलने के बाद Margaret Andrew को appointment वेगिरा इन सब चीजों के instruction दे रही थी पर अब Andrew उसकी कुछ भी बात मानने नहीं पड़ती है अब इस मोके का फायदा उठा कर Andrew Margaret से गया था तुमने मुझे शादी के लिए प्रवपरली पूछा नहीं मुझे ब्रवपरली प्रपोस करो और Margaret को यह करना पड़ता है इंटर्व्यू में जो भी questions वो पुछने वाले थे इस सब Andrew को Margaret के बारे में पता था पर Margaret Andrew के बारे में कुछ भी जादा चानती नहीं इस पूरे विकेंड पर वो Andrew को जानने की कुशिश करेगी Andrew के टाउन पर पोशने के बाद उसकी मदर और ग्रैंड मा ने इनका स्वागत किया उनने देखकर बहुत ही खुश थे Margaret की एज एंडरू से पड़ी है तो इनके लिए ज़रा surprise था पर फिर भी इस बात को accept कर लेते हैं Andrew और उसके फादर हमेशा चकरते रहते हैं इस वज़े से उसे लेने के लिए नहीं आये थे Margaret ने पूरे टाउन में नोटिस किया कि हर जगा अपर Paxton ने लिखा हुआ था यानि कि हर शौप ये Paxton का था Andrew का पूरा नाम में Andrew Paxton है इसका मतलब है ये पूरा टाउन उसकी family ओन कर दिया वो इतना ज़ादा अमीर है इसके बारे में Margaret को कभी भी पता नहीं था Margaret ने टाउन के एक होटेल में reservation किया हुआ था पर पूरा टाउन Andrew के family ओन कर दिया तो इस वज़े से ग्रैंडमा ने already reservation कैंसल कर दिया था वो चाते थे कि Margaret उनके साथ ही रहे ये फिर boat पर वेट कर एक island पर जाते है और वही पर उनका घर था बेचारी Margaret पानी से बहुत ज़ादा तरती थी तो इस वज़े से जैकेट पहन करी boat पर वेट ही Margaret ने Andrew से पुछा कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम इतने ज़ादा अमीर हो Andrew ने कहा कि मेरी family reach है मैं नहीं हूँ जब एक घरबर पहुच है तो इनके लिए एक बड़ी party रखी गई थी Margaret Andrew के फादर से मिल दिया Margaret जो भी काम करती है इस profession को थोड़ा सा भी respect नहीं करते उन्हें इसके बारे में ज़ादा पता भी नहीं था Andrew का इस तरीके से अपने passion को follow करने के लिए खर छोड़ कर जाना उसके फादर को अच्छा नहीं लगता तो इसी वज़े से वो ज़रा bitter थे फादर ने Andrew से कहा तुम अपने boss को date करे हो यह सिर्फ opportunity पाने के लिए Andrew कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं actual में उसे pair करता हू वो अपने फादर से गुसा हो जाता है और सब लोग को बता देता है कि Margaret उसकी fiance है इन दोनों के लिए सब लोग बहुत खुशते है grandma और मदर ने Margaret से पूछा कि Andrew ने तुम्हें प्रपोस कैसे किया था इन दोनों के पास कोई भी स्टोरी नहीं थी तो Andrew कहता है कि Margaret को स्टोरी सुनाना बहुत अच्छा लगता है वो ही तुम्हें बताए कि कुछ भी वियर सी स्टोरी उन्हें बता देते है सब लोग फिर इन्हें चियर करने लग गया कि एक दुसरे को किस करो कि Margaret और Andrew के लिए ज़रा वियर था तो Andrew उसके हाथ को किस करता है और बाद में उन्हें फोस करने के बाद रियल किस करना पड़ता है यह फिलिंग इन दोनों के लिए अलग ही थी इसके बाद Grandma ने Margaret और Andrew को उनका रूम दीखाया उने एक कंबल देती है और कहती कि इसका नाम बेबी मेकर है इसे ओडने के बाद बहुत सारे लोग को बेबी जुए है Andrew डर कर तुरंद इसे फेक देता है एक ए रूम होने की वज़े से Andrew को बेचारे को नीचे सोना पड़ा सुबा होने के बाद Margaret को आर्टिस का कॉल आ है अब उसे लग रहा था कि वो भूग नहीं लिख सकता तो उसे कन्विंस करने के लिए Margaret उसे बात कर दिया जरा रेंज आनी रही थी तो बाहर चली के Andrew के घर पर एक छोड़ा सा डॉग पी था वो भी उसके पीचे पीचे बाहर आ जाता है डॉग को इगल से खत्रा था इगल ने डारेटली उस डॉग को उठा लिया Margaret अबना फोन इगल को मार कर डॉग को बचा लेती है पर बाद में इगल ने उसका फोन ही ले लिया उस इगल के पीचे बाग रहे थी ये सब बहुत ही जादा फणी था ग्रैंड मौ और मदर उसे देखकर बहुत हैसते है एंडरो ने Margaret से बूचा कि तुम वरीड क्यो हो Margaret कहती है कि इगल मेरा फोन लेकर गया एंडरो कहता है कि वरी मत करो हम सिटी में जाकर उसे लेकर आएंगे ग्रैंड मौ और मदर उने देख रहे थे तो एंडरो ने कहा कि मेरे गले लग जाओ उसका फाइदा उठाने लग गया था Margaret कहती है जादा मजे मत लो वरना तुम्हारी नीन में तुम्हें मार डालूंगे इसके बाद एंडरो अपने फादर से मिला कल रात फादर ने उसे जो भी कहा था इसके लिए उसे सौरी कहते है इसके बाद हो गहते है मैंने सारा बिजनेस खड़ा किया यह सिर्फ तुम्हारी ले किया और अब तुम्हें नहीं करना चाते है तो इस वज़े से मुझे ज़रा बुरा लगता है एंडरो ने कहा कि मैं मेरा पैशन फॉलो कर रहा हूँ इसमें उसे कुछ भी गलत नहीं लगता फादर ये बात समझ नहीं पाते हैं तो फिर से इन दोनों में जगड़ा हो गया थोड़ी दर में मदर और ग्रेंड माय मार्गरेट को सिटी में लेकर रहा है उसे एक लब में लेकर जाते हैं जहाँ पर रमोन उनके लिए स्ट्रिप कर रहा था रमोन ये उनका ही इंपलाई है और उनके घर पर वो ऐस अ शेप भी काम करता है ये मार्गरेट के लिए बहुत ही वियर्ड है उसने कहा कि तुम बहुत ही लगी हो कि एंडरू तुमारे पास है मार्गरेट ने पुछा कि तुमारा और एंडरू का ब्रेक अप क्यो हुआ वो गहती कि हम हाई स्कूल में डेट कर रहे थे उसके बाद एंडरू को लग रहा था कि नुई यॉक में जाकर वो अपना पैशन फॉलो करे वो चाहता था कि मैं भी उसके साथ हूँ पर मैं हमेशा इसी टाउन में रही हूँ इसी वज़े से उनका ब्रेक अप हो गया इस सब लोग जब घर पर वापस आया तो एंडरू गुस्से में लकडिया तोड रहा था ये बाद उसकी मदर ने नोटिस कि और डारेकली फादर के पास आयी वो गयती कि तुमारी वज़े से एंडरू अब घर पर नहीं आता अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे साथ वो कोई भी रिलेशनशिप नहीं रखेगा और ये वो नहीं चाहती थी मागरेट इनका जगड़ा सुनकर अपने रूम में चली जाती है वो शावर ले रही थी और बाद में उसने रियलाइस क्या उसके पास टॉवेल नहीं है एंड्रू हेड़बोन लगा कर अपने रूम में आया मागरेट टॉवे लेने की कोशिश कर रही थी और डॉक उसे रोक रहा था वो जल्दी जल्दी से डॉक से पीछा चुड़वा कर बाहर आ जाती है तब ही वो एंड्रू के उपर गिर गई ये दोन नूड थे तो इनके लिए बहुत ही वियर्ड बन जाता है रात में मागरेट एक गाना गुनगुना रही थी तो एंड्रू ने कहा कि मुझे इसके बारे में पता नहीं है मागरेट कहती कि बहुत ही फेमस बैंड है वो एक गाना गुनगुना देती है तो एंड्रू कहता है कि मुझे पता था मैं सिर्फ तुमारा गाना सुनना चाता था मागरेट एंड्रू को जिस तरीके से ठीट करती है तो उसे बुरा लगता है उसने कहा कि जब मैं 16 साल की थी तो भी मेरे पैरेंस की डेट हो गई थी तब से हो हमेशा अकेले ही रही है इस वाज़े से कभी भी उसकी लॉंग टम कोई भी रिलेशन्शिप रही नहीं एंड्रू को भी उसके लिए बुरा लगता है सुबह उने पर मदर इनकी लिए ब्रेकफास लेकर आए तो जल्दी से एंड्रू मारेट के बेड में आ गया मदर के बिज़े बिज़े फादर भी आए उनसे पुछते हैं कि अगर तुम दोनों शादी करने ही वाले हो तो इसे विकेंड पर कर लो ग्रैंड मा को भी बहुत अच्छा लगेगा पहले तो यह मना कर रहे थे पर बाद में ग्रैंड मा भी आके वो गयती कि अगर मेरी डेट होके तो मैं तुम्हारी शादी देख नहीं पाऊंगे इस एमोशनल ब्लैक मेल की वज़े से दोनों मान जाते हैं सब जाने के बाद बिचारे एंड्रो को बहुत ही बुरा लगा वो मागरेट से कहता है कि अगर सब को सच के बारे में पता चला तो बहुत ही बुरा होगा मागरेट कहती कि ऐसा कुछ बे नहीं होगा हम थोड़ी दिन में डिवास ले लेंगे और बाद में तुम उन्हें बता देना वो एंडू का सहारा देते हुए उसके पास आ गई थी ये दोनों करीब आने लग गए थे ये बाद मागरेट रियलाइस करकर वहाँ से चली जाती है वो अकिले बाइसिकल राइड करने के लिए गई वो अपने आपसे कहे रही थी ये जादा इमोशनल मत बनो ये सिर्फ एक बिजनेस डील है इसके बाद एंडू और मागरेट शॉपिंग करने के लिए टाउन में आए टाउन में मागरेट अपने इमेल जब चेक कर रही थी तब वो एंडू को उसके एक्स गर्फेंट से बात करता देखती है मागरेट ने एंडू से बूचा तुमारी एक्स से मिलना क्या तुम्हें अच्छा लगा एंडू करता है कि ठीक ठाक था वो कन्फर्म करना चाहती थी कि क्या एंडू अब भी अपने एक्स को लाइक करता है पर एंडू अब उसे लाइक नहीं करता था टाउन में ग्रैडमा और मदर इन दोनों से मिल जाते है वो मागरेट को एक शॉप में लेकर गया ग्रैडमा उसे एक वेडिंग ट्रेस देती है कहती है मेरी शादी भी इसमें ही हुई थी मैं चाहती हूँ कि तुम अपनी शादी में भी यही पहनो ग्रैडमा ने मागरेट को एक नेकलेस दिया कहा कि 150 एस से इनेकलेस हमारी फैमिली में है मागरेट इस सुनकर जरा इमोशनल हो जाती है इतना प्यार कभी भी किसी ने उसे किया नहीं था ग्रैडमान उसे फोस किया कहती है तुम इसमें बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो तुमें लेना ही पड़ेगा इन सब बातों की वज़े से मागरेट डिस्टब होके वो एंड्रू के साथ बोट में चड़कर जल्दी से आगे चली जाती है उसने एंड्रू से खा कि मैं भूल गई थी एक्चुल में फैमिली होना क्या होता है मैं जो भी कर रही हूँ है बहुत ही गलत कर रही हूँ अगर सब को इसके बारे में पता चलता है तो उनका हार्ट ब्रेक हो जाएगा वो बोट बहुत ही फास चला रही थी उनका एक्सिडन्ट हो सकता था तो एंड्रू ने बोट उससे ले लिए वो जल्दी से इसे टन करता है और मार्गरेट पानी में नीचे गिर गई उसे देनना आता नहीं था तो बहुत जादा डर गई थी पर एंड्रू ने उसे बचा लिया उसका खैल रखता है ये दोनों जब घर पर आय तो एंड्रू के फादर के साथ एमिग्रेशन का आफिस सर गिल्बर्ड भी था गिल्बर्ड ने फादर को सब कुछ बात बता दी थी फादर ने गिल्बर्ड को पैसे दे दिये थे इस वाज़े सो एंड्रू से कहता है कि अब भी अगर तुम सब कुछ सच सच बता दो तुमें कोई भी जेल नहीं होगी एंड्रू कहता है कि हम सचच में एक दूसरे से प्यार करते है और वहाँ से वा चला क्या मागरेट ने कहा कि तुम मेरे लिए ये सब कुछ कर क्यों रहे हो एंड्रू कहता है कि अगर मेरी जगा पर तुम होती है तुम भी यही करती है शाम में इनके बास ग्रैंड माई और मागरेट को अपने रूम में लेकर जाती है कहती है कल वेडिंग नाइट है तो आज रात तुम दोनों को एक साथ नहीं सोना है डिरेक्ली अगली दिन वेडिंग की सारी तैयरी हो गई थी इनकी वेडिंग सेरोमने स्टार्ट होती है वेडिंग के वक मागरेट को बहुत ही बुरा लगता है इस तरीके से और सब लोग को बेवकुफ नहीं बना सकती है उसने वेडिंग रोक दी और सब लोग को सब कुछ सच सच बता दिया एन्डू उसके पीछे-पीछे रूम में आया उसने एन्डू के लिए गलेटर लिखा था वो गये थी कि तुमने जो बुक लिखी है ये अक्च्छल में बहुत ही अमेजिंग है तुम मेरे एक अच्छे असिस्टन्ट है तो इस सवजे से मैंने तुमारी बुक पब्लिश नहीं की थी पर अब मैं जाने से पहले तुमारी बुक पब्लिश कर दूँगी तुम बहुत ही अमेजिंग हो और अच्छी लाइफ जीना एंड्रू के पीछे पीचे उसकी एक्स गल्फरेंड भी आई एंड्रू कहता कि मार्गरेट पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो उसने मेरा जीना हराम करकर रखाया एक्स गल्फरेंड को पता था कि एंड्रू मार्गरेट से बहुत ही प्यार करता है तम्से बुछती हैं क्या तुम उसे ऐसे ही जाने दो कि आन्डू फेल जल्दी जल्दी निकलने लग या उसके फादर उसे रोकते हैं तो बहुत ही कर क्या रहे हो पर तुम दोनों फैमिली हो तो इस वज़े से तुमें जगड़ना नहीं चाहिए मेरे मरने से पहले मुझे तुम प्रॉमिस करो कि कभी भी नहीं जगड़ोगे यह दोनों प्रॉमिस करते हैं तभी ग्रैंडमा उटकर खड़ी होके उसे हार्ट अटक आया ही नहीं था उसने फिर पाइलेट से कहा कि जल्दी से हमें एरपोर्ट पर लेकर चलो यह सब लोग जब तक एरपोर्ट पर भोचे तब तक बहुत ही लेट हो चुका था अल्रेड़ी मार्गरेट वहाँ से चली गई थी क्रैनमा और मदर को बहुत ही बुरा लगता है फादर ने बुझा कि यह सब हो क्या रहा है मदर कहती कि मार्गरेट भी एंडरो से प्यार कर दिया उसे हर्ट नहीं करना चाहती थी तो इसी वज़े से हो चली गई अब इसके बाद हम फिर से मार्गरेट को अपने ओफिस में देखते हैं वो अपना सब सामान लेकर यहाँ से जा रही थी तो एंडरू वहाँ पर आ किया एंडरू से कहता है इतने साल मैंने तुम्हारे साथ काम किया मुझे हमेशा लगता था वियो तुम्हें मार đा डालो अब जब मैं तुम्हें जानने लग्या हो तो तुम मुझे बहुत ही अच्छे लगते हो तुम से प़यार करता हो हमारे बीच जो भी हुआ यह बहुत यूनीक था मागरेट कहती कि मुझसे प्यार करना है बहुत ही हार्ड होगा एंडुर का अद्धा की रिलेशन्शिप हार्ड होती ही है इसके बाद हम इनकी इमिग्रेशन की इंटरूई देख सकते हैं जो सक्सेस्फुल हुए और इन्होंने शादी कर ली इसे के साथ इस मुवी की स्वीट सी एंडिंग हो जाती है अगर आपको वीडियो अच लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आथ रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोडवेशन आइकों दाने मत भूलेगा फिर से में लेंगे और एक नेमू के साथ तुपते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया है